नमस्कार बच्चों, क्या हाल चाल है यार। स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और फाइनली बच्चों हमारा some basic concepts of chemistry chapter जो है वो समाप्त हो गया था। उसमें हमने लास्ट में जाते जाते Dalton's atomic theory, isotopes, average atomic mass, ये सब बातें की थी। मुझे बच्चे कुछ कमेंट कर रहे थे, मैंने पढ़ा था कि सर इस चैप्टर में बहुत सारे Topics हैं, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है? तो आंसर है यार लिमिटिंग रिएजेंट, मोल फ्रैक्शन वाला खेल, मतलब कि कंसंट्रेशन वाला सारा खेल, मोलैरिटी वाला, मतलब जो भी है मोलैरिटी। तो अगर मैं ऐसे रैंक वाइज बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट है कंसंट्रेशन के ऊपर न्यूमेरिकल्स, उसके बाद है स्टोशियोमेट्री, उसके बाद है लिमिटिंग रिएजेंट और उसके बाद है इंपेरिकल फॉर्मूला। ऐसे अगर हम ऑर्डर में लगाएं तो सही रहेगा, इस ऑर्डर पे चीजें सबसे ज्यादा एग्जाम में आती हैं। चलिए, लेकिन आज का जो टॉपिक है, बड़ा चैप्टर है, वो है structure of atom. अब structure of atom आप ऐसा कह सकते हो, ये मतलब, मतलब ये <laughs> अगर some basic concepts of organic chemistry एक आ, लेक है तो structure of atom समुद्र है। मतलब ये इतना बड़ा चैप्टर है, ये इतना बड़ा चैप्टर है कि ये खत्म ही नहीं होता भाई। मतलब ऑफलाइन की मैं अगर बात करूं, ऑफलाइन में तो आपको पता है हम लोग भावनाओं में बह जाते हैं, बच्चे सामने होते हैं, क्रॉस क्वेश्चनिंग आती है, उसके ऊपर डिस्कशन होती है, मतलब ये खत्म ही नहीं होता यार। मतलब ऐसा होता है कि एक एक महीना ये चैप्टर चल जाता है। कभी कभार, कभी कभार ऐसा भी होता है कि बीस दिन में, बीस दिन का मतलब आप समझ रहे हैं ना, हफ्ते में तीन दिन क्लास होती है, तो दस लेक्चर ग्यारह लेक्चर तो कम से कम ये ऑफलाइन में जाता ही जाता है। मतलब ये कम से कम है, ज्यादा से ज्यादा ये पंद्रह बीस लेक्चर जाता है। और यही कारण है कि एक्स्ट्रा क्लासेस ले लेके इसको खत्म करना पड़ता है। ये चैप्टर भाई साहब शुरू तो होता है लेकिन खत्म नहीं होता। और इस चैप्टर में कुछ ऐसे Topics हैं जो आपको जीवन भर, मतलब <clears throat> even आप फिजिक्स की फील्ड में जाएं या आप केमिस्ट्री की फील्ड में जाएं, इनमें से किसी एक फील्ड में जाएं, ये आपको जीवन भर हेल्प करने वाले हैं, कभी रुकेंगे ही नहीं ये कंसेप्ट्स आपकी लाइफ में, वो आप समझ जाओगे। लेकिन आज, आज की जो क्लास ऑफिस और चैप्टर का आज पहली क्लास है तो बहुत बेसिक क्लास है और structure of atom में हम लोग बात करने वाले हैं आज uh, पहली क्लास में एटम के स्ट्रक्चर के बारे में। लेकिन जहां जो यहाँ पे तीन स्टड्स को बच्चों यहाँ पे देख रहे हो, he is stud number one, he is stud number two and he is stud number three. आप इन्हें देख रहे हो, ये ऑब्वियस सी बात है, शायद आपको पता हो, जे जे थॉम्सन, रदरफोर्ड जी और नील्स बोर हैं। इन्होंने एटम के स्ट्रक्चर में एक रेवोल्यूशन ले आए थे। इन्होंने एटम के स्ट्रक्चर में एक कह सकते हैं एक घमासान बदलाव लाए थे ये, क्योंकि इनसे पहले एटम के स्ट्रक्चर के बारे में एज सच कोई जानता नहीं था। फिर इन्होंने दुनिया में एटम के स्ट्रक्चर को इंट्रोड्यूस किया। सबसे पहले हमारे पास कौन आया? जे थॉम्सन। लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूं, इस चैप्टर में आप एटम के अंदर रहने वाले हो, एटम के बाहर नहीं। इसके बाद जितने भी चैप्टर्स आएंगे सब में आप एटम के बाहर रहोगे, लेकिन इस चैप्टर में आप एटम के अंदर हो, क्योंकि हमें एटम का स्ट्रक्चर पढ़ना है। तो जे जे थॉम्सन जी के हिसाब से एटम कैसा दिखता था? तो जे जे थॉम्सन जी के हिसाब से दुनिया के सारे के सारे एटम्स जो होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं। इनके हिसाब से पहली बात, एटम की जो शेप होती है वो स्फेरिकल शेप होती थी, पहली बात। दूसरी बात, पूरे एटम पे इनके हिसाब से पॉजिटिव चार्ज होता था। पूरा एटम जो है वो किसका बना होता था बच्चों? पॉजिटिव चार्ज का। Whole atom consist of positive charge. पूरा का पूरा एटम जो है वो पॉजिटिव चार्ज का बना रहता है, पूरा एटम पॉजिटिव चार्ज का बना रहता है। अच्छा, अभी हम ये नहीं कह रहे कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी स्टेटमेंट गलत है, वो हम बाद में जज कर लेंगे। फिर इन्होंने कहा कि पूरे एटम पे अगर पॉजिटिव चार्ज होता है तो इस पे नेगेटिव चार्ज यूनिफॉर्मली बैठा होता है। यूनिफॉर्मली का मतलब कहीं से भी आप नेगेटिव चार्ज निकाल लो, आपको उसका अमाउंट सेम मिलेगा। मान लो मैं इस एटम के चार टुकड़े कर देता हूं, तो इन चार टुकड़ों में आपको इधर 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 जितने भी नेगेटिव चार्ज मिलेंगे चार टुकड़ों में वो सेम मिलेंगे। तो यानी negative charge is embedded over positive charge uniformly. Uniformly. Negative charge के ऊपर पॉजिटिव चार्ज कैसे बैठा होता है? यूनिफॉर्मली बैठा होता है। मतलब अगर ये, ऑब्वियसली बात है, ये चार्ज कौन सा है हमारे पास? नेगेटिव चार्ज है, और ये चार्ज हमारे पास कौन सा है? पॉजिटिव। लाल वाले को हमने पॉजिटिव चार्ज दिखाया है। तो एक एटम पे नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज के ऊपर यूनिफॉर्मली बैठा होता है। ये इनकी तीसरी पोस्टुलेट थी। चौथी, एक एटम पे जितना नेगेटिव चार्ज होता है उतना ही पॉजिटिव चार्ज भी होता है। एक एटम पे जितना चार्ज पॉजिटिव होता है उतना ही चार्ज नेगेटिव भी होता है। And last but not the least, mass of atom is uniform. Mass of atom is uniform मतलब एटम का जो मास होता है वो यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म से कहने का मतलब है हर जगह पे अगर आप एटम का मास निकालोगे तो वो बराबर मिलेगा। अगेन अगर मैं इसके छह टुकड़े करता हूं पिज्जा की तरह, पिज्जा की तरह, तो हमें हर हर टुकड़े में जो मास मिलने वाला है वो सेम मिलने वाला है। अब आप कहोगे कि ये पांच पोस्टुलेट में से कौन कौन सी सही है। पहला, एटम स्फेरिकल है। दूसरा, जितना चार्ज पॉजिटिव उतना नेगेटिव। बस ये दो बातें सही हैं इन पांच में से, बाकी तीन बातें गलत हैं। लेकिन जे जे थॉम्सन जी के मॉडल में मेजॉरिटी ऑफ चीजें गलत होने के बावजूद भी इसे क्यों पढ़ाया जा रहा है? क्योंकि ये दुनिया का सबसे पहला ऑफिशियल ऑफिशियल मॉडल आप कह सकते हैं था। और कहते हैं ना यार, पहली चीज चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो, लेकिन वो एक इंस्पिरेशन होती है। वाह, बात की गहराई को समझेगा। दुनिया में पहली आई हुई चीज भले ही गलत हो लेकिन वो इंस्पिरेशन होती है। इंस्पिरेशन से कहने का मतलब क्या हो, समझें इसको। यार देखो, दुनिया में ना किसी ने भी पहले इस बारे में सोचा नहीं कि एटम की शेप क्या हो सकती है, एटम को हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं लोगों तक। तो जे जे थॉम्सन वो पहले इंसान बने जिन्होंने एटम की सबसे पहले शेप, स्ट्रक्चर और उसके अंदर जाने की कोशिश की। और जब वो कोशिश नाकाम हुई तो उसके बाद और देखो इसको ऐसा समझो कि दुनिया में सबसे पहले एक प्लेन आया, राइट ब्रदर्स, शायद मैं सही कह रहा हूं, राइट ब्रदर्स ने प्लेन बनाया। लेकिन जब दुनिया का सबसे पहला प्लेन बन रहा था तो वो लोग बहुत हंस रहे थे उनके ऊपर। बनने से पहले उनको लगा था पागल हो गया है क्या, इंसान थोड़ी ना उड़ सकते हैं। ये दोनों टीचर्स थे, इनके बच्चे भी इन पे हंसते थे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक प्लेन हवा में उड़ सकता है। नहीं, लेकिन जब इन्होंने उड़ाया उसके बाद लोग इंस्पायर हुए और जिनके पास और ज्यादा नॉलेज थी उन्होंने उस नॉलेज का इस्तेमाल करके उस प्लेन को और बेहतर करते गए। ऐसा ही बेटा हमारी साइंस में चलता है, हमेशा ध्यान रखिएगा कि हम लोग कोई एक चीज दे देते हैं, उसके बाद बाकी चीजें फिर उसमें इंप्रूव होती रहती हैं। तो एक शुरुआत, एक इंस्पिरेशन बहुत जरूरी है। और वो शुरुआत और वो इंस्पिरेशन किसने दी? जे थॉम्सन जी ने। और इन्होंने अपना एक मॉडल दिया जिसमें से पांच में से तीन बातें तो गलत ही थी, लेकिन फिर भी इनका मॉडल इतना ज्यादा फेमस हुआ, आप कह सकते हैं कि his model his model was compared with water melon और क्रिसमस पुडिंग। इनके मॉडल को वाटरमेलन या फिर क्रिसमस पुडिंग से कंपेयर किया गया। आई होप आप समझ सकते हैं इनके मॉडल को वाटरमेलन या क्रिसमस पुडिंग से कंपेयर क्यों किया गया था, क्योंकि वाटरमेलन में जैसे लाल वाला हिस्सा होता है वो हमारा पॉजिटिव चार्ज हो गया, जो लाल वाला हिस्सा होता है वो हमारे लिए पॉजिटिव चार्ज हो गया, और जो एक ग्रीन वाला हिस्सा है वो हमारे लिए नेगेटिव चार्ज हो गया, ठीक है ना। तो इनके मॉडल को एक्चुअली कंपेयर किया गया वाटरमेलन और क्रिसमस पुडिंग से। लेकिन अब आपको जान के होगी बहुत बड़ी हैरानी। क्या हैरानी होगी कि इन इनके मॉडल के बाद एक बहुत महान आदमी आए जिनका नाम था रदरफोर्ड, जिनका नाम था रदरफोर्ड। अब रदरफोर्ड जी के साथ हुआ क्या, रदरफोर्ड जी ने एक एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट को हम कहते हैं alpha particle gold foil experiment. And I hope so कि आप इस एक्सपेरिमेंट के बारे में पहले से ही जानते हैं। लेकिन बात क्या है, बात यह है कि जब जे जे थॉम्सन जी ने अपना मॉडल दिया तो दुनिया हिल गई, क्योंकि दुनिया को पहली बार एक एटम का स्ट्रक्चर मिला था। इट इज जस्ट लाइक कि मैं आपको एक ब्लैक होल की फोटो दे दूं, जो कि आपको पता ही होगा अभी हाल ही में हुआ है, मतलब हाल ही में तो नहीं लेकिन काफी टाइम हो गया, लेकिन ब्लैक होल की हमने एक फोटो दे दी। अब हो सकता है वो फोटो गलत हो, लेकिन क्योंकि वो पहली है तो हम सब उस पर यकीन कर रहे हैं। हो सकता है वो गलत एंगल से खींची गई हो, हो सकता है कलर डिसइंटीग्रेशन हो गए, बहुत सारी बातें, लेकिन वो हमारे को हम उस पर यकीन कर रहे हैं। अब क्योंकि जे जे थॉम्सन जी का मॉडल सबसे पहला था तो लोग उस पर यकीन कर रहे थे। और रदरफोर्ड जी, कमाल की बात सुनेगा, शायद बहुत कम बच्चे जानते होंगे ये बात, रदरफोर्ड जी जे जे थॉम्सन जी के मॉडल को सही प्रूफ करना चाह रहे थे। रदरफोर्ड जी ने अपना एक एक्सपेरिमेंट तैयार किया बहुत सारे और लोगों के साथ, डेविसन जर्मन से मिलके, और वहां पे उन्होंने ये साबित करने की कोशिश करनी थी कि जो जे जे थॉम्सन जी ने मॉडल दिया है वो बिल्कुल सही है। लेकिन जब उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया तो उनको रिजल्ट्स बड़े हैरान कर देने वाले मिले। सबसे पहली बात तो उन्होंने गोल्ड फॉइल ली। आई होप आपको पता है कि गोल्ड फॉइल क्या होती है। गोल्ड फॉइल मतलब गोल्ड की फॉइल, <laughs> वाह। लेकिन गोल्ड फॉइल में जो गोल्ड के एटम्स होते हैं वो हमें पता है आज की डेट में ऐसे होते हैं, बीच में न्यूक्लियस होता है, आसपास इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं। वो तो आज की डेट में हमें पता है, एक्चुअली में पहले नहीं पता था। और उन्होंने गोल्ड फॉइल के ऊपर बहुत सारे क्या पार्टिकल्स फेंके बच्चों, अल्फा पार्टिकल्स। अगर आपको नहीं पता अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं तो अभी बात कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने गोल्ड फॉइल के ऊपर बहुत सारे क्या फेंके बच्चों, अल्फा पार्टिकल्स। अब इन्होंने गोल्ड फॉइल के ऊपर जब बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स फेंके तो इनकी क्या उम्मीद थी और इनको क्या रिजल्ट मिला, ये समझना बहुत जरूरी है। अब इन्होंने जब गोल्ड फॉइल के ऊपर अल्फा पार्टिकल्स को फेंका, अल्फा पार्टिकल्स होते क्या हैं? अल्फा पार्टिकल्स का मतलब होता है हीलियम प्लस टू के पार्टिकल्स। हीलियम प्लस टू के पार्टिकल मतलब जिसपे प्लस टू का चार्ज हो, उस पे कोई इलेक्ट्रॉन ना हो, सिर्फ प्लस टू का चार्ज हो। दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन को हम हीलियम पार्टिकल कहते हैं। अब हीलियम पार्टिकल यानी अल्फा पार्टिकल इन्होंने गोल्ड फॉइल के ऊपर मारे। अब अगर आप एटम को ऐसा इमेजिन कर रहे हो और जब इस पे अल्फा पार्टिकल जाएंगे जिन पे चार्ज पॉजिटिव है और पूरे एटम पे प्रोमिनेंटली पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है, तो ये पॉजिटिव चार्ज जब जाएगा एक एटम पे तो ये सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज रिपेल हो जाना चाहिए। इमेजिन करो मैं बहुत सारी क्रेजी बॉल्स, छोटी वाली बॉल्स को बहुत जोर से एक दीवार पे मारता हूं तो क्या होगा? कोई बॉल ऊपर, कोई बॉल नीचे, कोई बॉल दाएं, कोई बॉल बाएं, कोई बॉल वापस, मतलब ये बॉल्स इधर उधर निकल जाएंगी। सही कह रहा हूं? और यही उम्मीद, यही एक्सपेक्टेशंस रदरफोर्ड जी की भी थी, क्योंकि उनको जे जे थॉम्सन जी का मॉडल सही साबित करना था। आई रिपीट, उन्होंने जे जे थॉम्सन जी का मॉडल गलत नहीं साबित करना था, उनको तो, उनका तो एम था कि वो जे जे थॉम्सन जी का मॉडल सही साबित करे, और इन that case उन्होंने इसके ऊपर बहुत सारे अल्फा पार्टिकल मारे। लेकिन जब उन्होंने अल्फा पार्टिकल इसके ऊपर मारे बच्चों, तो एक हैरान कर देने वाली बात साबित आई कि most of the alpha particles जो थे वो सेम पाथ पे पास हो गए। मतलब हैरान कर देने वाली बात तो ये थी कि most of the alpha particle gold foil के पार हो गए। हैरान कर देने वाली बात ये इसलिए थी क्योंकि रदरफोर्ड जी ने एक्सपेक्ट किया था कि ज्यादातर alpha particles will deflect in random direction, लेकिन रिजल्ट क्या मिला? Most of the alpha particles पार हो गए गोल्ड फॉइल के। अब आप बताओ, उस सिचुएशन में आप अगर रदरफोर्ड जी होते, क्या आपके मुंह से गाली निकलती? गाली तो नहीं निकलती, लेकिन आप हैरान होते। मैं तो हो जाता, मैं तो कहता ये क्या हो गया भाई, मेरे तो रातों की नींद उड़ जाती यार, मेरे तो दिन का चैन हराम हो जाता यार। मैं एक महान आदमी जे जे थॉम्सन जी के मॉडल को सही प्रूफ करने जा रहा हूं और मुझे एक ऐसी ऑब्जर्वेशन मिल रही है जो कि गलत है, जो कि जो होना चाहिए उससे बिल्कुल ऑपोजिट है। Most of the alpha particles को गोल्ड फॉइल से रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए था, लेकिन यहां पे 95-98% पार्टिकल्स गोल्ड फॉइल के पार हो गए। बहुत कम ऐसे पार्टिकल्स थे जो एक सर्टेन एंगल पे डेविएट हो गए थे। बहुत कम ऐसे पार्टिकल थे जो एक सर्टेन एंगल पे डेविएट हो रहे थे, और ना के बराबर आप कह सकते हैं 10 लाख में एक ऐसा पार्टिकल था जो रिफ्लेक्ट बैक हो रहा था, जो रिफ्लेक्ट बैक हो रहा था। लेकिन ये तीन ऑब्जर्वेशन थी। पहली, most of the alpha particle gold foil के पार हो गए। दूसरा, वेरी फ्यू पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट हो गए एट सर्टेन एंगल। तीसरा, very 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 few alpha particles bounce back हो गए टू द सेम पाथ। अब ये हुआ क्यों, इसके ऊपर तो आएंगे, लेकिन ये तो हमने नाइन्थ में भी पढ़ा हुआ है, तो फिर क्या अलग है हमारे इलेवेंथ क्लास में? हमें इसका सेटअप भी पढ़ना है। हमें रदरफोर्ड जी ने ये पूरा का पूरा काम कैसे किया, इसका सेटअप भी पढ़ना है, ये भी हम पढ़ेंगे। लेकिन ऑब्जर्वेशन की अगर हम बात करें, फिर रिजल्ट हम लोग लिख के लाए हैं, रिजल्ट की हम लोग बात करेंगे, लेकिन ऑब्जर्वेशन की अगर हम लोग बात करें तो ऑब्जर्वेशन में पहली ऑब्जर्वेशन क्या हम कह सकते हैं? Most of the alpha particles passed through gold foil. Most of the alpha particle gold foil के पार हो गए। Very few get deflected at certain angle. बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स थे जो सर्टेन एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए। आप कह सकते हो very very few, 1 in lakhs get reflected back to same path. बहुत कम, मैम, एक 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 लाख में अल्फा पार्टिकल थे जो सेम पाथ पे रिफ्लेक्ट बैक हो गए। बट द थिंग इज, ये समा, ये बात टेंशन की नहीं है। टेंशन की बात ये है कि ऐसा हुआ क्यों है।
ऐसा हुआ क्यों है। लेकिन उससे पहले हम लोग रदरफोर्ड जी का जो मॉडल है, उसका जो एक्सपेरिमेंट किया गया, उस एक्सपेरिमेंट का सेटअप क्या रहा, ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत कम बच्चे जानते हैं। अगेन ये डायग्राम आपको पता है यार, स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ा रहे हैं, इसका डायग्राम बना बनाया लाने में हमें पाँच सेकेंड नहीं लगेंगे। लेकिन मैंने आपको शायद पहले भी बहुत बार वीडियोस में बोला है बच्चों कि हम अगर डायग्राम बना बनाया लाएंगे तो वो फील नहीं आएगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना अगर आपको लगता है कि चीज़ें बनी बनाई लाओ और ऐसे पेन ऐसे घुमा घुमा के हमें समझा दो, वो तो बहुत आसान काम है। चलो, रदरफोर्ड जी का सेटअप कैसा था? रदरफोर्ड जी ने अल्फा पार्टिकल को, पहली बात तो अल्फा पार्टिकल क्या हमें दिखते हैं खुली आंख से? ऑब्वियस सी बात है नहीं। तो फिर अल्फा पार्टिकल का ये पूरा एक्सपेरिमेंट कैसे किया गया, कैसे पता लगा कि most of the alpha particle deflect हो गए, सॉरी पास हो गए, बहुत ही कम पार्टिकल क्या हुए, डिफ्लेक्ट हो गए, ये सब पता कैसे लगा रदरफोर्ड जी को, इसके बारे में बात कर रहे हैं हम। एक्चुअली सेटअप की बात कर रहे हैं कि उन्होंने पूरा का पूरा सेटअप कैसे लगाया। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे उन्होंने लिया बच्चों लेड चैम्बर। लेड चैम्बर क्या होता है भाई? लेड का बना हुआ एक कमरा होता है, और लेड के कमरे का क्या काम है बताएंगे अभी। देखो हम इसका सेटअप बना रहे हैं और इनके सेटअप को बनाने के बाद हम हर एक का वर्किंग पढ़ेंगे। पहले सेटअप बनाएंगे और फिर हमने यहाँ पे बीच में एक रेडियो एक्टिव सोर्स रख दिया, ये हमने रख दिया रेडियो एक्टिव सोर्स। अब इस रेडियो एक्टिव सोर्स से क्या निकली? रेडियो एक्टिव सोर्स से शायद आपको पता हो कि रेडियो एक्टिव रेडिएशंस निकलती हैं अल्फा बीटा गामा। उसमें से यहां पे बाकी सारी रेडिएशंस हमने एब्जॉर्ब करा दी क्योंकि हमें सिर्फ इधर चाहिए, और यहां से हमें रेडियो एक्टिव रेडिएशंस मिली, और ये रेडियो एक्टिव रेडिएशंस में हमें अल्फा बीटा गामा ये सब प्रकार की रेडिएशन मिली। फिर यहां पे लगाया गया, इसको अलग कलर से लेते हैं, यहां पे लगाया गया एक पोलराइजर, यहां पे लगाया गया एक पोलराइजर। अब ये पोलराइजर क्या होता है ये आप नहीं जानते हो, बस इतना कह सकता हूं कि पोलराइजर के दो काम होते हैं। पहला काम होता है कि पोलराइजर क्या करता है, ये एक तो अल्फा बीटा गामा <clears throat> इनमें तीनों होते हैं, हमें क्या चाहिए सिर्फ अल्फा। तो ये अल्फा बीटा गामा में से सबसे पहली बात तो सिर्फ अल्फा को बाहर निकालता है, ज्यादा डिटेल में मत जाओ। और दूसरा ये एक पैरेलल बीम में कन्वर्ट कर देता है, यानी यहां से जो बाहर आएंगे वो कौन से पार्टिकल्स होंगे हमारे पास, अल्फा पार्टिकल्स। हमें अल्फा पार्टिकल्स की यहां पे एक बीम मिल जाएगी और वो एकदम पैरेलल बीम होगी। तो ये दो काम करता है, पहला तो ये काम करता है पोलराइजेशन का। किसका काम करता है भाई ये? पोलराइजेशन, मतलब अल्फा बीटा गामा में से ये अल्फा को अलग कर देता है, ठीक है जी। उसके बाद ये क्या करता है बच्चों, एक सेकेंड रुकेंगे, उसके बाद ये अल्फा बीटा गामा में से अल्फा को अलग करके उसे पैरेलल बीम में भी क्या कर देता है, कन्वर्ट। उसके बाद बच्चों यहाँ पे लगा रखी होती है गोल्ड फॉइल। अच्छा एक बात बताता हूँ, मैं वैसे ऑफलाइन में बच्चों को एक वीडियो दिखाता हूँ, मैं यहाँ नहीं दिखा सकता, कॉपीराइट आ जाएगा। मैं आपको बताता हूँ, आप, आप यूट्यूब पे सर्च करना रदरफोर्ड्स गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट। एक अंकल आएंगे, थोड़े से लंबे से बाल होंगे उनके, और वो वीडियो आप जाके यूट्यूब पे चेक कर सकते हैं। उस वीडियो में उन्होंने समझा रखा है पूरा सेटअप। ऑल दो जब आप कॉलेज में जाएंगे तो आपको ये पूरा का पूरा प्रोसेस खुद से भी करना है, खुद से भी आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। तो लेकिन आपको भी अगर सेटअप समझे तो पहली बात तो ये हमने क्या लगा दिया था, पोलराइजर बोल दो आप इसको, वैसे इसे कॉलोमीटर कहते हैं, मैं मुश्किल वर्ड ज्यादा ले नहीं रहा अभी। और ये हमारे पास आ गई गोल्ड फॉइल। अब क्या होगा बच्चों, <clears throat> यहां पे एक शीट लगी होती है, और ये शीट ऐसी वैसी शीट नहीं होती है, ये शीट होती है जिंक सल्फाइड की, और ये जिंक सल्फाइड की शीट फॉस्फोरोसेंस या फ्लोरोसेंस करती है। इसका क्या मतलब होता है आप समझें। जैसे ही गोल्ड फॉइल पे हम लोग बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स मारेंगे तो क्या होगा, ये अल्फा पार्टिकल्स में से बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स तो पार ही हो जाएंगे, बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स तो पार ही हो जाएंगे, है ना भाई। बहुत कम ऐसे अल्फा पार्टिकल्स होंगे जो एक सर्टेन एंगल पे डेविएट हो जाएंगे और ना के बराबर होंगे जो पार हो जाएंगे। अब लेकिन हमें दिखेगा कैसे ये सब, तो आंसर है यहां पे एक डिटेक्टर लगा होता है। पहली बात तो जिंक सल्फाइड की शीट में ऐसा क्या खास है, जिंक सल्फाइड में क्या होता है भाई, जिंक सल्फाइड शीट की एक प्रॉपर्टी होती है कि जब भी इस पे कुछ टकराता है ना, ये ग्लो करती है। जिंक सल्फाइड शीट की एक प्रॉपर्टी होती है कि जब भी इस पे कुछ टकराता है ये ग्लो करती है, ये चमक देती है। लेकिन अल्फा पार्टिकल का साइज इतना ज्यादा छोटा है, इतना ज्यादा छोटा है कि जब इस पे आ, जब अल्फा पार्टिकल गोल्ड फॉइल पे जाके टकरा के डिफ्लेक्ट होंगे तो जब वो इस शीट पे जाएंगे तो वो स्पार्क जो निकलेगी बहुत छोटी होगी। मान लो आपके पास दीवार पे, पूरी दीवार पे जिंक सल्फाइड की शीट लगी हुई है, आप उस पर कुछ भी मारोगे ना वो एक चमक देगा, एक ग्लो देगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जो अल्फा पार्टिकल है वो वैसे ही इतने छोटे हैं कि अगर उन, अगर वो जाके चमके भी, अगर वो जाके हमारे जिंक सल्फाइड पे जाके टकराए भी, तो भी वो चमक बहुत कम उठाएंगे, बहुत कम चमक निकलेगी। तो उस चमक को भी देखने के लिए आपको एक माइक्रोस्कोप, जिसको हम डिटेक्टर कहते हैं, जिसको आप माइक्रोस्कोप कह सकते हो, वो चाहिए होगा।
अब रदरफोर्ड जी के टाइम पे ये माइक्रोस्कोप ऐसे ऐसे इधर इधर घूमती थी। रदरफोर्ड जी के टाइम पे ये माइक्रोस्कोप इधर उधर घूमती थी। आज की डेट में क्या होता है, हम दो माइक्रोस्कोप यानी कि दो डिटेक्टर्स लगाते हैं, एक यहाँ पे जो कि फिक्स्ड रहता है, क्योंकि हमें तो पता है ना आज की डेट में कि भैया ज्यादातर अल्फा पार्टिकल हमें सीधा मिलने वाले हैं, तो हम तो जानते हैं। पहले ऐसा नहीं था, रदरफोर्ड जी को पहले लगा था हर डायरेक्शन में जाएंगे, तो यहाँ पे उन्होंने डिटेक्टर लगाया था, पहले इधर रखा फिर रीडिंग ली, इधर रखा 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 रीडिंग ली। डिटेक्टर रीडिंग दे देता है कि कितने अल्फा पार्टिकल वहां पे जा रहे हैं। और हैरान कर देने वाला, मतलब होश उड़ा देने वाला डेटा क्या मिला कि जब अल्फा पार्टिकल्स को यहां देखा गया तो सबसे ज्यादा ग्लो था, डिटेक्टर में सबसे ज्यादा रीडिंग थी। रदरफोर्ड जी के इस एक्सपेरिमेंट से पहले क्या एक्सपेक्टेशंस थी? पहले एक्सपेक्टेशंस ये थी कि अल्फा पार्टिकल हर जगह लगभग बराबर मिलेंगे, क्योंकि एटम पे मास हर जगह बराबर है, हर जगह पे पॉजिटिव चार्ज बैठा हुआ है, हर जगह पे रिपल्शन बराबर होगी। लेकिन जब एक्चुअली में रीडिंग ली गई तो होश उड़ा देने वाला डेटा ये मिला कि यहां पे रीडिंग सबसे ज्यादा मिली, और that is why बड़ा हैरान कर देने वाला डेटा था। और उस डेटा से क्या साबित हुआ उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे रीडिंग मैक्सिमम थी। और फिर जब रदरफोर्ड जी ने एक ग्राफ प्लॉट किया जहां पे यहाँ पे उन्होंने बनाए नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल्स और यहां पर उन्होंने बनाया एंगल, तो ग्राफ ऐसा बना, है ना, आप समझ सकते हैं ना, ये जीरो है, ये 180 है, तो 180 डिग्री पे 180 डिग्री पे गए और आ गए, तो 180 डिग्री पे पार्टिकल डिफ्लेक्ट होने वाले बहुत कम थे और लगभग जीरो पे पार्टिकल डिफ्लेक्ट होने वाले बहुत ज्यादा थे। तो ये ग्राफ उन्होंने प्लॉट किया और हैरान कर देने वाला डेटा मिला। इससे साबित क्या होता है इसके बारे में भी बात करेंगे अभी हम। ये पेज हमारे किसी काम का नहीं है, इसको हम हटा ही देंगे, अभी मैं स्लाइड में हटा दूंगा। लेकिन ये इससे ओ my God, दो पेज, इतने सारे पेज छोड़ दिए। लेकिन इससे साबित क्या होता है ये समझना बहुत जरूरी है। पहली बात देखो, अगर, अगर एटम के अंदर most of the alpha particle gold foil के पार हो गए, अगर most of the alpha particles gold foil के पार जा रहे हैं, इससे क्या साबित हो रहा है? इससे यह साबित हो रहा है कि एटम के अंदर ज्यादातर जगह जो है वो खाली पड़ी हुई है।
दूसरी बात, अगर बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट हो रहे हैं तो इससे क्या साबित हो रहा है? इससे यह साबित हो रहा है कि एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज तो है, लेकिन वो बहुत कम जगह पे है, बहुत कम जगह पे कंसंट्रेटेड है, और वो बहुत स्ट्रांग है क्योंकि बहुत डेंस है, क्योंकि बहुत कम ही सही लेकिन अल्फा पार्टिकल रिफ्लेक्ट बैक हो रहे हैं। एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपसे, क्वेश्चन है कि आपने हवा में एक मैग्नेट को धागे से टंगा रखा है और यहां से आपने एक और मैग्नेट को फेंका, उसका नॉर्थ इसके नॉर्थ के सामने फेंका, ये वाली मैग्नेट हवा में टंगी हुई है और यहां से आपने एक और मैग्नेट फेंकी। अब इस सिचुएशन में आने के बाद अगर ये वाली मैग्नेट ऐसे हो जाए, इसका मतलब ये वाली मैग्नेट स्ट्रांग है, लेकिन इस सिचुएशन में आने के बाद धा, धागे से टंगी हुई है, ये मैग्नेट यहीं रहे और ये आए और ये वापस चले जाए, इसका मतलब ये बहुत हैवी, बहुत स्ट्रांग, बहुत डेंस है। तो अल्फा पार्टिकल के साथ ऐसा ही हुआ, अल्फा पार्टिकल आए और इधर से वापस चले गए, जिससे क्या साबित हुआ कि जो बीच में पॉजिटिव चार्ज बैठा हुआ है वो बहुत डेंस, बहुत ही स्ट्रांग है। और ऑब्वियस सी बात है एटम न्यूट्रल होता है, उस पर जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना नेगेटिव होता है, लेकिन अगर अगर सारा का सारा लगभग पॉजिटिव चार्ज बीच में बैठा हुआ है तो ये ऑब्वियस हो जाता है कि नेगेटिव चार्ज आसपास घूम रहा होता है। आप पढ़ें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। An atom consist of very small sized positively charged nucleus. Whole mass of the atom is concentrated in the nucleus. अब इसका मतलब क्या है? हम ये नहीं कह रहे हैं कि एटम का सारा मास न्यूक्लियस के अंदर ही है, ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रॉन्स का भी कुछ मास होता है, लेकिन हाँ हम ये कह रहे हैं कि जो मास है वो लगभग लगभग सारा का सारा सेंटर पे ही है, लगभग लगभग मास जो है वो कंसंट्रेटेड है एट द सेंटर ओनली। यानी आप ऐसा कह सकते हो कि अगर एटम में, जैसे गाड़ी है, गाड़ी का ज्यादातर मास उसके इंजन में बैठा हुआ है, है ना, आ, ऐसे पंखा है, पंखे में ज्यादातर मास उसकी मोटर में बैठा हुआ है, ऐसे ही हमारे एटम में ज्यादातर मास उसके न्यूक्लियस में बैठा हुआ है। The atom is largely empty, यानी कि एटम में ज्यादातर जगह जो है वो खाली पड़ी हुई है। As the atom is neutral, the central part nucleus is positively charged, और उसके आसपास नेगेटिव चार्ज के इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होंगे। इलेक्ट्रॉन्स एक सर्टेन डिस्टेंस पे न्यूक्लियस के आसपास कॉन्स्टेंटली घूम रहे होते हैं न्यूक्लियस में ऑर्बिट्स पे। इलेक्ट्रॉन सफिशिएंट हाई वेलोसिटी से घूमने चाहिए, अगर उनकी वेलोसिटी कम हुई तो क्या होगा? तो क्या होगा बच्चों? तो ये होगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो न्यूक्लियस की तरफ चिपक जाएंगे, है ना। अगर ये न्यूक्लियस है और इसके आसपास एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, अब अगर उसकी वेलोसिटी सफिशिएंट नहीं हुई, उसकी वेलोसिटी थोड़ी सी कम हो गई, तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है वो चिपक जाएगा न्यूक्लियस से आके। तो उसकी एक सर्टेन वेलोसिटी होनी चाहिए जिससे वो घूमना चाहिए, अदरवाइज जैसे सन है, अगर मान लो मैं अर्थ को अभी ऊपर जाऊं मान लेना यार प्लीज, ऊपर जाऊं और अर्थ को रोक दूं तो क्या होगा, अर्थ सन की तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी। यस एग्जैक्टली, और क्या बात समझ में आई? तो ये सोलर सिस्टम से भी कंपेयर किया गया था ये मॉडल, ठीक है जी। अब रदरफोर्ड जी के मॉडल में आपको पहले तो ये समझना है, पहले तो मैं ये दो स्लाइड डिलीट कर रही है, मुझे डिस्टर्ब कर रही हैं ये स्लाइड्स, मेरे को डिस्टर्ब कर रही हैं। हम्म, एक सीगा टाइम लोक ताने सीगे कस दे, मिडल क्लास बंदा मैनू सीगे दस दे। हम्म, सेटअप समझ गया ना। अब मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, रदरफोर्ड जी ने ये एक्सपेरिमेंट किया क्यों था, जे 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 थॉम्सन जी के मॉडल को सही साबित करने के लिए। लेकिन हुआ क्या, most of the alpha particle पार हो गए, जिससे साबित हुआ एटम के अंदर तो बहुत सारी स्पेस खाली है। एज अ रिजल्ट ये वाली बात गलत हो गई कि पूरे एटम पे पॉजिटिव चार्ज होता है। इन्होंने बोला था तो वो गलत हो गया, मास यूनिफॉर्म होता तो ये सारी बातें गलत साबित होने लग गई। और रदरफोर्ड जी ने अपना एक नया मॉडल दे दिया और उस नए मॉडल में उन्होंने फाइनली कहा कि भैया ये अगर हमारे पास क्या है, एटम है, तो बीच में बैठा हुआ है क्या, न्यूक्लियस, और आसपास घूम रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स। और मजा आ गया, दुनिया हिल गई, दुनिया ने तालियां बजा दी। इनको सॉरी भी फील हुआ, अगर आपने इनकी बायोग्राफी पढ़ी है तो वहां पे बहुत सॉरी भी फील कर रहे थे। और अगर मैं सही कह रहा हूँ तो आ, मैंने कहीं पे पढ़ा हुआ है, झूठ भी हो सकता है, कि इन्होंने एक लेटर लिखा था और वो Niels Bohr sorry J J Thomson ji के ग्रेव पे, उनके कब्र पे जा, क्योंकि शायद उनकी तब तक डेथ हो गई थी। मुझे धुंधला धुंधला याद आ रहा है, ये डेटा गलत भी हो सकता है, आप एक बार गूगल करके चेक कर लेना। तो उन्होंने वो लेटर जाके रदरफोर्ड जी की कब्र पे जाके रखा और उनको सॉरी बोला कि मेरे इंटेंशंस ऐसे नहीं थे, मैं तो सही साबित करने जा रहा था। ऑल्दो इसमें सॉरी फील करने वाली बात नहीं है, बिकॉज साइंस का सबसे बड़ा नियम ही यही है कि हमें हमेशा अपनी थियरीज में मॉडिफिकेशंस की ज़रूरत पड़ती रहती है। अब आज जैसे ये बोर्ड है, अब ये बोर्ड जहाँ अभी मैं जहाँ फिलहाल शूट कर रहा हूँ, आपको फील तो हो रहा होगा ना मैं अलग जगह हूँ, थोड़ा फील हो रहा है, ये बोर्ड थोड़ा पुराना वाला है। एक्चुअली मैं आज कहीं आया हुआ हूँ और वहाँ पे बोर्ड जो है वो हम पुराना वाला यूज़ कर रहे हैं। तो अब अगर कंपनी लेकिन सेम ही है, लेकिन जब तक ये कंपनी मॉडिफिकेशन नहीं लाएगी तो फिर ये बर्बाद है। अब इसी का एक नया वर्जन आ रहा है जो हम अपने नए स्टूडियो में यूज करते हैं, तो वो कंपनी जब तक बदलाव नहीं लाएगी वही पुराना चलेगा। मोबाइल फोन की बात कर लो, हम मोबाइल फोन को अगर नहीं बदलेंगे तो एक लेवल के बाद उसके फीचर्स पुराने हो जाएंगे, लोग उसको इस्तेमाल करना बंद कर देंगे। साइंस में भी ऐसा ही चलता है, हमेशा मॉडिफिकेशंस चलते हैं। थियरीज में बहुत कम ऐसी थियरीज हैं जो एक बारी में दी गई और उसके बाद वो कभी गलत ही नहीं हुई, बहुत कम है।
जिनके कोई लिमिटेशंस ही नहीं है, जिनमें कोई प्रॉब्लम्स ही नहीं है। मोस्ट ऑफ द थियरीज में मॉडिफिकेशंस हुए, लिमिटेशंस हैं, कुछ के हमने ज़्यादातर के लिमिटेशन हमने दूर कर दिए हैं, ज़्यादातर के लिमिटेशंस आज भी क्या ही हैं, लिमिटेशंस हैं, लेकिन टेंशन वाली बात नहीं है, वो भी दूर हो जाएंगे। लेकिन अगर हम बात करें, अब जैसे रदरफोर्ड जी है, रदरफोर्ड जी ने जे जे थॉम्सन जी के मॉडल को सही किया, लेकिन रदरफोर्ड जी के मॉडल में भी प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी भाई? ये हमारे पास एटम है और एटम के बीच में हमारे पास कौन है? न्यूक्लियस है। ये हमारे पास एटम है और एटम के बीच में हमारे पास क्या है? न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के आसपास क्या घूम रहा है? इलेक्ट्रॉन। अब according to the theory of electromagnetic radiations, इस थ्योरी के हिसाब से जब भी एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास घूमेगा वो क्या निकालेगा? एनर्जी निकालेगा। कहाँ लिखा हुआ है ये? This will cause the electrons to emit और टू रेडिएट एनर्जी। अगर एक इलेक्ट्रॉन घूमेगा, क्योंकि वो घूम रहा है तो उसका मोशन क्या है? एक्सेलरेटेड। और अगर उसका मोशन एक्सेलरेटेड तो घूमते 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 वो कोई ना कोई एनर्जी रिलीज करेगा, और अगर वो एनर्जी रिलीज करेगा तो घूमते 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 उसे कहाँ गिर जाना चाहिए? न्यूक्लियस के अंदर। लेकिन ऐसा नहीं होता है, घूमते घूमते न्यूक्लियस के अंदर गिर जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों नहीं होता है? जब रदरफोर्ड, मान लो रदरफोर्ड जी मेरे सामने बैठे हैं, मैंने उनसे पूछा कि भाई इलेक्ट्रॉन तो एक्सेलरेटेड मोशन में है और एक्सेलरेटेड मोशन में तो वो एनर्जी को रेडिएट करेगा और एनर्जी रेडिएट करेगा तो धीरे धीरे घूमते घूमते वो कहाँ गिर जाना चाहिए? न्यूक्लियस में। लेकिन आपके मॉडल के हिसाब से ऐसा नहीं हो रहा है, तो समझाएं ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, तो वो नहीं समझा पाए, वो कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए, जिसकी वजह से ये उनके मॉडल की एक ड्रॉबैक, एक लिमिटेशन बन गई। क्लियर है? अब जरा साइंस सुनिएगा। आपको लग रहा होगा हम अगली क्लास में पढ़ेंगे Niels Bohr theory, Niels Bohr ji का मॉडल, तो आपको गलत लग रहा है। एक्चुअली जे जे थॉम्सन और नील्स बोर जी के मॉडल के बीच में बहुत सारी चीजें और आई। नाइन्थ क्लास अलग थी यार, नाइन्थ क्लास में हम जे जे थॉम्सन जी के बाद सीधा गए थे नील्स बोर जी के ऊपर, लेकिन हम वहां नहीं जाने वाले, अब हम इलेवंथ में आ गए। रदरफोर्ड जी के मॉडल के बाद और नील्स बोर जी के मॉडल के बीच में साइंस में बहुत सारे बदलाव आ गए थे। वो सारे बदलाव पहले में पढ़ने होंगे, फिर हम नील्स बोर जी की थ्योरी पे जाएंगे। जैसे कि पहले बदलाव हम लोग Planck's quantum theory, photo electric effect और, अ, क्वांटम नंबर जैसी चीजें पढ़ेंगे, तब जाके हम नील्स बोर जी के मॉडल पे आएंगे, जो कि अगली क्लास है। ठीक है जी, एक छोटी सी एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। अ, हम लोगों ने इलेवेंथ ट्वेल्थ सॉरी टेंथ और ट्वेल्थ के लिए एक नया बैच शुरू किया है जिसका नाम है ड्रीमर्स। अगर आपको कोई भाई बंधु है, क्योंकि Believers BATCH की इतनी सारी सक्सेस के बाद बहुत अच्छा गया हमारा Believers BATCH, और, अ, इलेवेंथ का तो Believers BATCH अभी भी चल रहा है, इलेवेंथ में तो अभी शुरू ही हुआ है Believers BATCH, तो वो तो आप ज्वाइन कर ही सकते हैं। लेकिन हमारा जो ड्रीमर्स BATCH है टेंथ और ट्वेल्थ, क्योंकि हमारा पिछला Believers BATCH लगभग लगभग, अ, तीन महीने हो गए उसको शुरू हुए, और काफ़ी बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है ऑफलाइन ऑनलाइन को साथ पढ़ाने में। तो ड्रीमर्स BATCH हमारा टेंथ और ट्वेल्थ का शुरू हुआ है, तो इन केस अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वो बताना ज़रूरी है। तो क्योंकि बच्चे मुझे साइंस एंड फन पे खासकर बहुत बोलते हैं कि आपकी पेड क्लासेस कहाँ पे होती है, क्योंकि क्या होता है फ्री क्लासेस के साथ साथ बच्चे को पेड तो चाहिए, क्योंकि एक मेंटोरशिप चाहिए ही होती है ना। ज़्यादा नहीं बोलूंगा, बोर हो जाओगे। अगली क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, अगली क्लास मतलब अगली क्लासेस में, तीन चार क्लासेस में अब हम क्या पढ़ने वाले हैं कि रदरफोर्ड और नील्स बोर जी के बीच में दुनिया में क्या क्या आया, उनको हम लोग पढ़ने वाले हैं। बात समझ में आई? ओके बच्चों, ठीक है, पक्का मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much.